नमस्कार दोस्तो बाइसेल सिग्नल सौफवेर में आप कभी का फिर से स्वागत करते है आज हम आपको दिखाएगे एक कस्टमर का रेक्वेस्ट मिला है कि लास्ट दस दिन का निफ्टी का पफोमस दिखाएगे तो मैं उसकी विश्पूरी कने जा रहा हूँ सौफवेर में अगर सही ट्रेड मिलता है तो ही हम ट्रेड करते है गलर ट्रेड में हम ट्रेड नहीं करते है मैं आपको बता दो कौन सा ट्रेड सही होता है और कौन सा गलत होता है बहुत सौफवेर आपने देखे ओगे जिसमें आपको सही टाइम पर एंट्री नहीं मलती है सह ता नो तरीक को buy signal था वो perfect trade था क्योंकि buy के पहले उपर की side का arrow होना compulsory है अगर ऐसा arrow नहीं बनता है तो हम buy के अंदर काम नहीं करेगे तो ऐसा arrow compulsory होना चाहिए software आपको help करेगा जब तक market उपर जाने वाला होता है तो आगे जाकर आपको यहां support दिया कि market में और उपर जाएगा आप hold रखियेगा यहां भी आपको बोला तै कि यह और उपर जाएगा hold रखियेगा और software को लगा कि अब exit होने का time आगिया तो आपको यहां से बोल दिया कि exit हो जाएए अगले दिन software ने यहां sale signal generate किया है sale signal sale लेने से पहले हम उसको verify करेगे कि सही trade बना है यह पर नहीं बना है तो यहां पर sale के पहले यहां error होना compulsory है अगर यहां error नहीं है तो हम sale में काम नहीं करेगे उसको ignore कर देगे हमारा seat number 2 का भी verification check कर लेते है seat number 2 में हमें check करना होता है कि नीचे की दोनों ribbon है वो red में होनी चाहिए और यह white color की line से market को उसको touch करना चाहिए या फिर उन से नीचे होना चाहिए यहां भी red है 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 मतलब कि यह जो sale signal था वो दोनों seat से verify था तो मतलब कि ये बहुँ strong signal है इसमें आप load की quantity increase कर सकते है या फिर आप put, आप को option में करते है तो इसका put buy करकर आप रख सकते है आगे जगकर ये buy signal जंडेट किया पर उसमें हमें trade नहीं करना था क्योंकि fact signal है fact signal को हम ignore करेगे हमेशा की तरह यहां आप सिर्फ exit कर लीजे आगे जगकर उसने यहां sale signal दिया तो यह sale signal भी perfect trade था confirm trade था क्योंकि sale के पहले हमारी condition match हो रही है क्योंकि sale के पहले downside arrow हमें मिलता है तो हम इसमें trade करेगे साथ में seat number two का भी verification देख लेते है तो हमारी condition match हो रही है क्योंकि यहां पर देखिए white color की line से नीचे चल रहा है और दूसरा यहां नीचे की दोनों ribbon भी trade में चल रही है मतलब कि यह दोनों street से verified trade था अब आगे जाकर हम चेक करेगे कि यह signal है वो fact signal है आप trailing stop loss को अगर touch किया होता तो आप निकल सकते थे वरना आप hold रख सकते है continue यहां पर देखिए अल्रेडी आपको बोला गया था hold रखिए market new position यहां से बना सकते है अब software ने यहां profit booking करवाया है intraday के मुताबिज अगर आप चाहे तो intraday के मुताबिज इसको hold रख सकते है या फिर यह trailing stop loss लेकर आप positional में carry forward कर सकते है आगे जाकर software ने यहां बोला कि यह और नीचे गिनने वाला है आप hold रखिए यहां फिर अगे उसका trailing stop loss है trailing stop loss से पहले ही आपको exit करवा देगा अब यहां पर आपको buy signal मिला तो buy signal perfect है हमारी condition के मुताबिज क्योंकि buy के पहले उपर की side का arrow होना compulsory है तो already यहां लगा हुआ था और software को top level से लगा कि अब exit होने का time हो गया है तो trailing stop loss तो बहुत नीचे था पर उपर से आपको बोल दिया कि exit कर लिजे अब कभी कभी आपको इसा भी सामना करना पड़ेगा क्योंकि सभी time आपको profit नहीं होगा पर यह software आपको loss भी नहीं करवाएगा जैसे कि यहां software ने selling दिया sale के पहले हमारी condition के मुताबिज यह signal पका था अब software ने something cost to cost बोल दिया कि exit कर लिज तो दूसरे software की तरह नहीं है कि आपको ACL तक wait करना पड़ता है पर यहां ACL से पहले ही software को doubt लगेगा तो आपको तुरंग बोल देगा कि exit कर लिजेगा तो यह होती है software की exit exit सही time पर होगा तो आपको अच्छा profit मिलेगा अगर आपको loss से बस सकेगे जबी यह से गलत signal जंडेट होते हैं तो आप loss से बस सकते हैं आगे जाकर software ने यहां buy signal दिया तो buy फी perfect trade है उसका reason में आपको बता देता हूँ कि confirmation यहां पर लगा हुआ था इसलिए यह perfect trade था लंबा profit हुआ इसके अंदर एक बार software ने बोला भी था कि continue रहे गया market उपर जाएगा और trailing stop loss से पहले उपर से software ने profit booking दिया देखिए यहां स stop loss तो आपका बहुत नीचे की नीचे था आगे जाकर software ने यहां sell signal दिया sell signal भी perfect trade था confirm trade था क्योंकि sell के पहले हमारी condition में चोरी है कि downside arrow मिला था और देखिए तो लंबा market नीचे गिर गिया है आज सुबह से ही market continue selling में था और last market ending में भी software ने बोला था कि hold रखिएगा market नीच नीचे गिरने वाला है अब देखते हैं कल क्या होता है तो ऐसी तरह software में काम किया जाता है और profit ले सकेगे अगर आपको इस software में फिर भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है या फिर कुछ भी डाउट है तो नीचे डिप्सक्शन बॉक्स में हमारा contact number दिया गया है आप मुझे contact करिएगा मैं आपको डेमो दिखा दूगा धनियवाद दोस्तों और इस सेनल पर हम लाइव करते रहते हैं फ्री में तो सेनल को सब्क्राइब करिएगा क्योंकि हम लाइव में फ्री में कुछ ना कुछ ट्रेड लाइव में देते तो धनियवाद दोस्तों कल फिर से मिलेग के लाइब इवेंड के अंदर नमस्कार दोस्तो जाई हिन